हलो दोस्तों आप सभी को मैं नमस्कार आप सभी का रीटेल स्मार्ड इंविश्टर यूट्यूब चनल पर शौगा थे दोस्तों आज इस इंट्रेस्टिंग वीडियों हम लोग बात करेंगे अफल इंडिया के बारे में जो कि लास्ट टेडिंग डे में गीर आउट के साथ ये क्लोजिंग दिया था और ये तक्रिवन पांच हज़ार तीनसो पचास रुपे के आसपास क्लोजिंग दिया था और इस स्टॉक के फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो ये छे हज़ार तीनसो के आसपास देखने को मिल दा है उन अस्तरों से ये तक्रिवन एक हज़ार नीचे उपलब्ध है और अगर फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो ये नौसो रुपे के आसपास है और फिफ्टी टू वीक लो से ये काफी उपर जा करके अभी भी ट्रेड कर रहा है अब बहुत सारे जो निवेसक हैं दोस्तो वो 6300 के अस्तर पर फस चुके हैं और उनको समझ में नहीं आ रहा है कि FL इंडिया में क्या करना चाहिए क्या ये सेर इन अस्तरों से और नीचे जाएगा या फिर यहां से ये बांस बैक देदेगा तो हम लोग दोस्तो कैसे जाने यहां पर देखिए इसके टेकनिकल चार्ट को ये उचता मस्तर से ये लगातार नीचे गिरावट की और चलता हुआ देखने को मिल रहा है हम लोग कैसे जाने कि ये क्या हो सकता आने वाले दिनों में तो दोस्तों ये काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो है इसको आप इंडिया के रैली में अभी तक पाटी सेपिट नहीं कर पाये थे किसी कारणों से और अब उनका भी मन ये हो रहा है कि एफल इंडिया में घुसना चाहिए लेकिन इसकी गिरावट को देखते हुए लोग हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं कि एफल इंडिया में क्या करना चाहिए तो चलिए दोस्तो इस पूरे वीडियो में हम लोग इसी बात की चर्चा करेंगे कि जो उपरी अस्तरों में फसे हुए वो क्या करें और जिने फ्रेस इंट्री लेनी है वो क्या करें और जो एग्जिस्टिंग निवेसक हैं जो इसमें होल्ड किये हुए वो क्या क मिल रहा है अगर overall trend की बात करें तो यह stock जो है overall uptrend में चल रहा है काफी bullish phase में चल रहा है इसमें देखें लगातार यह उच्छाल में चल रहा था उसके बाद lockdown के बाद इसमें गिरावट आई उसके बात देखें लगातार higher high बना रहा है और एकदम rocket बन गया है और काफी दिनों तक यह rocket बना रहा और तकरिवन छेह जर चार सो का स्तर यह छुआ है उसके बाद से इसमें लगातार भारी बिकवाली चल रही है तो अब हम लोग कैसे जाने कि यह stock जो है बातार उपरी अस्तरों पर चलते वे देखे जाते हैं लेकिन जब market के sentiment खराब होते हैं तो जिस प्रकार से कमजोर stock पिटते हैं उसी तरह से मजबूत stock की भी पिटाई चलती रहती है और जब भी market का sentiment positive होता है तो मजबूत fundamental वाले stock सबसे पहले recovery करते हैं और फिर वापस व इंडिया का fundamentals मजबूत है या नहीं तो इसके अगर हम लोग annual result पर बात करें दोस्तों तो FY18 से इनके annual result हम लोगों के screen पर देखने को मिलना है तो यहां पर हम लोग क्या देखने हैं दोस्तों कि इनके sales जो हैं साल दर साल लगातार काफी high growth से बढ़ते हुए हम लोग देख पा रहे हैं सेम प्रियेड में अगर net profit की बात करें तो net profit भी इनके लगातार साल दर साल बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और काफी high speed से यह बढ़ रहे हैं high growth rate से बढ़ रहे हैं अगर trailing 12 month की बात करें तो FL India का trailing 12 month जो sales figure दिख रहा है वो 455 करोड का देखने को मिल रहा है जो कि इसका life high है और net profit की बात करें दोस्तों trailing 12 month के अधार पर तो यह 92 करोड देखने को मिल रहा है जो कि इसका life high net profit देखने को मिल रहा है interest burden की बात करें तो interest burden इनका negligible है इनका operating profit के सामने 1 करोड का interest burden कुछ भी नहीं है तो यहां से हम लोग देख पा रहे हैं कि इनके fundamentals अ कि इनके जब इतने अच्छे business चलना है तो इनके reserve में पैसे बाढ़ रहे हैं या नहीं तो यहां पर देखिए इनके reserve जो fy 18 में 6 करोड हुआ करते थे वो लगातार काफी high growth rate से बढ़ते हुए fy 20 में 204 करोड हो चुके हैं और September 2020 में तो यह 246 करोड हो चुका है life high इनका reserve दे growth rate से अपने business को बढ़ा रही है और इनके net profit भी उसी परकार से बढ़ रहा है इनके reserve भी बढ़ रहा है तो हम लोग कह सकते हैं कि अफल इंडिया के fundamentals काफी अच्छे हैं तो दोस्तों अब हम लोग वापस चार्ट पर आते हैं और यह समझनी कोशिस करते हैं कि अब यह stock यहा pattern है इसके कैसे देखने को मिल रहे हैं तो सबसे पहले quarter 3 के result का मिलान करें तो यहाँ पर देखिए यह December quarter यानि quarter 3 में यह 150 करोड का sales report की थी जो की same period previous year में यह 94 करोड देखने को मिला था तो इनके year on year basis में quarterly sales figure में काफी high growth देखने को मिल रहा है वही पर अगर same period में net profit की बात करें तो यह quarter 3 में 31 करोड का net profit report की थी जो की last year same period में 21 करोड देखने को मिला था तो यहाँ पर इनके net profit में भी हम लोगों को काफी high growth देखने को मिला है अब हम लोग September quarter के भी result का मिलान कर लेते हैं यानि quarter 2 तो quarter 2 में यह 135 करोड का sales report की थी जो की same period last year यह 85 करोड देखने को मिला था तो यहाँ पर हम लोगों देखने हैं दूस्तों कि इनके जो sales हैं काफी high growth से बढ़ते वे देखने को मिल रहा है same period में अगर हम लोग net profit का मिलान करें तो second quarter में 27 करोड का net profit की थी जो कि same period previous year यह 16 करोड का देखने को मिला था तो इनके net profit में quarter 2 में काफी high growth देखने को मिल रहा है अब हम लोग जून quarter की भी बात कर लेते हैं यानि quarter 1 quarter 1 में 90 करोड का sales report की थी जो कि same period previous year यह 75 करोड देखने को मिल रहा है यानि कि इनके जून quarter में भी sales में जबरजस्त ग्रोड देखने को मिला है same period में अगर हम लोग net profit की बात करें तो quarter 1 में 19 करोड का net profit report की थी जो कि same period previous year यह 19 के जगा 13 करोड देखने को मिल रहा है तो इनके net profit में हम लोगों को quarter 1 में भी काफी high growth देखने को मिला था तो इस परकार से दोस्तों हम लोगों ने अभी तक यह पाया कि f.l.in इंडिया के जो annual result रहे हैं वो काफी सांदार देखने को मिल रहे हैं और इनके जो quarterly result हम लोग देख पा रहे हैं quarter on quarter काफी तगड़े अगर इनके year on year quarterly result को भी देख रहे हैं वो भी काफी तगड़े देखने को मिल रहे हैं तो इसके जो quarter 4 के जो result आएंगे दोस्तो इस pattern को अगर follow करते हैं तो काफी सांदार देखने को मिल सकते हैं तब दोस्तो जब quarter 4 के result सांदार आएंगे तो हम लोग वा प्रगातार भी क्वाली देखने को मिल रही है एक quarter four के result आते ही इस stock में हम लोगों को वापस उच्छाल देखने को मिलेगा अब बात करते हैं दोस्तों target की कि ये कहां तक जा सकता है अने वाले दिनों में तो इसके लिए हम लोगों को इसमें कुछ support and resistance लगाना पड़ेगा हम लोगों ने support and resistance लगा लिया है अब देखिए अब इसमें हम लोग target की बात करते हैं कि किन अस्तरों से एक किन अस्तरों तक ये stock आने वाले दिनों में जा सकता है तो जिस प्रगार की बिक्वाली देखने को मिल रही है इस stock में दोस्तों तो जो strong support देखने को मिलेगा वो तक्रीबन एक आवन सो के आसपास देखने को मिल सकता है इस stock में और जब भी इसमें तेजी बनेगी दोस्तों तो जो इसको strong resistance देखने को मिलेगा वो तक्रीबन 6300 के आसपास देखने को मिलेगा और इसके long term target की बात करें तो 9600 का जो level है दोस्तों आने वाले एक साल में ये अनुमान लगा पा रहे हैं अब दोस्तों हम लोगों को इंतजार करना पड़ेगा कि कब इसके quarter 4 के नतीजे declare होते हैं और इस stock में वापस तेजी होती है तब तक हम लोगों को इसके जो price movement है उसको वाच करना पड़ेगा और जिन भी निवेसक जो की उपरी अस्तरों में फ अभी portfolio में पड़ा हुआ है वो अगर add करना चाहें तो वो add भी कर सकते हैं इन अस्तरों में लेकिन मेरे अनुसर इस stock में आने वाले दिनों में तेजी वापस लोटते हुए नजर आ सकती है इसके result के अधार पर तो हम लोगों को इसके result पर काफी ध्यान रखना तो उमीद है दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो काफी interesting लगा होगा और अगर आपकी भी राय FL India के बारे में कुछ है तो आप मेरे comment box में जरूर लिखें और आप मेरे next वीडियो को इंतियार करेंगे दोस्तों तब तक कि लिए आप सभी को में नमस्कार